जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में यह छह प्रकार के पौधे लगाने से धन का आगमन होता है, दुख दरिद्रता दूर होती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचरण होता है और वास्तु दोष भी नष्ट होता है। तो मित्रों, आज आपको हम बताएंगे कि वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में कौन-कौन से पौधे आपको लगाना चाहिए। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो पेड़ पौधों का जीवन में बड़ा ही महत्व होता है। पेड़ पौधे लगाने से न सिर्फ शुद्ध हवा और ऑक्सीजन हमें मिलती है, बल्कि वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में कुछ पौधे लगाने से उनके चमत्कारिक लाभ भी हमें मिलते हैं। कुछ पौधे ऐसे हैं जिन्हें घर में लगाने से सकारात्मक ऊर्जा और धन का आगमन सदैव बना रहता है और कुछ पौधों के पुष्प माता लक्ष्मी जी पर अर्पित करने से घर में माता लक्ष्मी जी का स्थायी वास हो जाता है। ऐसे में आपको भी इन पौधों को अपने घर में जरूर लगाना चाहिए, ये बेहद ही शुभ माने गए हैं। तो आइए अब हम आपको बताते हैं वे कौन-कौन से पौधे हैं जिनको लगाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा सदैव बनी रहती है और इससे धन की प्राप्ति भी आपको होगी। तो सबसे पहला पौधा इसमें आता है तुलसी जी का पौधा। तुलसी का पौधा बहुत ही शुभ माना जाता है। इसे घर में रखने से हवा को शुद्ध करने में काफ़ी मदद मिलती है। माना जाता है कि तुलसी जी का पौधा हवा से जहरीले केमिकल्स को अवशोषित कर लेता है। यह पौधा घर में आने वाली नेगेटिव एनर्जी को रोक करके आपकी ज़िंदगी को बेहतर बना देता है। घर में तुलसी का पौधा लगाने से पॉजिटिव एनर्जी सदैव बढ़ती रहती है और धन का आगमन भी होता है, माता लक्ष्मी जी की कृपा भी बनी रहती है। अगला पौधा लक्ष्मणा का पौधा होता है। लक्ष्मणा का पौधा बहुत ही शुभ फलकारी माना गया है। यह माता लक्ष्मी जी को अत्यंत प्रिय होता है। इसे गमले में आप लगा सकते हैं। तो लक्ष्मणा का पौधा धन को भी आकर्षित करता है। कहा जाता है कि जिसके घर में लक्ष्मणा का पौधा होता है उसके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। साथ ही उस घर में सुख शांति सदैव बनी रहती है। अगला पौधा है अश्वगंधा का। अश्वगंधा एक बेहद लोकप्रिय औषधि है। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार अश्वगंधा का पौधा या पेड़ घर में लगाने से सुख शांति और समृद्धि का आगमन होता है। अगर आपके घर में भी यह पौधा नहीं है तो इसे जरूर आपको लगाना चाहिए। अगला पौधा है हार सिंगार का। हार सिंगार के पुष्पों को पारिजात के नाम से भी जाना जाता है। कहते हैं कि यह जिस घर में होता है वहाँ सुख शांति सदैव बनी रहती है। इसके पुष्पों में तनाव को दूर करने की विशेष क्षमता होती है।
अगला पौधा है सफ़ेद आंख का। सफ़ेद आंख में भगवान गणेश जी का स्थायी वास होता है। इसकी विधि विधान से पूजा की जाए तो यह काफ़ी लाभकारी रहता है। इसको घर में लगाने से सुख, शांति और समृद्धि सदैव बनी रहती है। यह पौधा सभी को घर में अवश्य लगाना चाहिए। अगला पौधा रजनीगंधा का है। तो घर में रजनीगंधा लगाना काफ़ी शुभ माना गया है। रजनीगंधा की तीन किस्म होती है। इसमें औषधीय गुण भी पाए जाते हैं। इससे सुगंधित इत्र और तेल आदि बनाए जाते हैं। तो इसे घर में लगाने से घर में सदैव सुख शांति बनी रहती है, धन का आगमन होता है, माता लक्ष्मी जी की भी कृपा दृष्टि बनी रहती है। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।